एंडिये घटक दलों के सभी नेतागान, नव निर्वाचीत सभी साउसदगान, और हमारे राजसभा के भी साउसदगान, आप सब का रदे से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ मरी ने खुशी के बात है कि इतने बड़े समू को आज मुझे यहां स्वागत करने का आउसर मिला है जो साथ ही विजयी होकर के आए हैं वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं लेकिन जिन लाखो कारकरताओं ने दिन रात परिशम किया हैं ने उन्होंने दिन देखाना रात देखी और इतनी भैंकर गर्मी में हैं हर दल के कारकरता ने जो पुरुशार्थ किया है परिशम किया है मैं आज समिधान सदन के इस सेंटर होल से सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूं साथ्यों मेरा बहुत सवभाग्य है के इंडिये के नेता के रूप में आप सब साथ्यों ने सर्वसम्मत्य से चून करके मुझे एक नया दाईत्व दिया है और इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ ग्यत्ति के जीवन में एक मैं जवाबदारी का एहसास करता हूँ जब दोहजार उनीस में इस सदर में मैं बोल रहा था आप सबने मुझे नेता के रूप में चुना था और तम मैंने एक बात पर बल दिया था विश्वास आज जब आप मुझे फिर से एक बार यह दाईत्व देते हैं इसका मतलब है कि हम दोनों के बीश हम अपस में विश्वास का सेतु इतनों मजबूत है यह अतूट रिस्ता विश्वास की मजबूत धरातल पर है और यह सबसे बड़ी पूंजी होता है और इसलिए यह पल मेरे लिए भाव करने वाले भी है और आप सब के प्रतिए चीतना धन्यवाद करूँ उतना कम है कि साथियों बहुत कम लोग इन बातों की चर्चा करते हैं साथ उनको सुप नहीं करता होगा लेकिन हिंदुस्तान के इतने महान लोकतंत्र की ताकत देखिए कि एंडिये आदेश में 22 राज्यों में लोगों ने उनको सरकार मना करके सेवा करने का मोखा देखिए हमारा यह एलाइंस सच्चे अर्थ में भारत की असली जो स्पिरिट है जो भारत का आत्मा है भारत की जड़ों में जो रचा बसा है उसका एक अर्थ में प्रतिवीम भाय है और मैं इसलिए कह रहा हूं कि थोड़ी नजर करें हमारे देश में दस ऐसे राज्जे जहां हमारे आदिवासी बंधों की संख्या प्रभावी रुप से है निरनायक रुप से है जहां इस आबादी आदिवासी की जादा है ऐसे दस राज्जों में से साथ राज्जों में एंडिये सेवा कर रहा है कि साथियों हम सर्व पंत संभाव के हमारे संविधान को समर्पित है और देश में कि चाहे हमारा गोवा हो यह हमारा नौर्थिष्ट हो जहां बहुत बड़ी मात्रा में हमारे इसाई भाई बन जाते हैं आज हम उन राज्जों में भी एंडिये के रूप में सेवा का आउसर हमें मिला साथियों प्री पोल एलाइंस हिंदुस्तान के राजनीति के इतिहास में और हिंदुस्तान की राजनीति में गडवंदन के इतिहास में प्री पोल एलाइंस इतना सफल कभी भी नहीं हुआ है जीतना की एंडिये हुआ है और यह गडवंदन का विजय है हमने बहुमत हासिल किया है और मैं कई बार कह चुका हूं शब्दा अलग होंगे लेकिन मेरे भाव उसमें सातत्या है सरकार चलाने के लिए बहुमत आवश्यक है लोगतंत्र का वही एक सिध्धान्थ है लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है कर दो ख कर दो में जरूरी है अ